मज़रательно के पूरो मुखि मंथरी और प्रदेश कॉंग्रेस सध्यक्ष कमलनाद की आवाहान पर प्रदेश भर में कॉंग्रेस का घर चलो घर घर चलो अभियान जारी है इसी कड़ी में घरगों चले के कसरावद में पूरो मंत्री सचिन यादव के नित्र तुमें अभियान चलाया के है जिसमें कारी करता हाथ ठेले पर गैस सिलेंडर रखकर रेली निकालते दिखे वहीं बढ़ती महंगाई के लिए भाजपा सरकार को जिम्मदार ठेरा है पूर्वक्रिशी मंत्री और कसरावद विधायक सचिन यादव ने शुकरवार को अपने विधानसपा क्षेत्र कसरावद में बेंड बाजों के साथ पूरो मुख्य मंत्री कमलनाद द्वारा चलाये जा रहे घर चलो घर घर चलो अभियान के सदसिजा अभियान की एवम लिए गए निर्णाई से अवगत करवाया वहीं भारती जन्तापार्टी की जन्विरोधी नीतियों के बारे में भी मत दाताओं एवम कारे करताओं को पता है जो यह कहते में जबते हैं कि कितान मेरा भगवार है सरकार में आने के बार क्या स्थिती हुई है यह आप सब देख रहा है आज लगबग दो साल होने में आ रहे है ना तो जो तीन किस्टे बची हुई है काम जो हर दियास तक और ना ही जो हम एर्णमापी की जो हमारे बचम के अनुसार हमने किसान उपर बिली का पिल में आदा करने का मादने साथ तरह इसका सावत वधां सबाके जो हमारे वर्त माताय वहने है जो पैंशिन धाली है जिनको 15 साल तक मात्र पेंशन के नाम पर 300 रुपे मिलते थे उस पेंशन की राशी को भी बढ़ा करके हमने 600 करी और जब सरकार हमारी गिरी थी 10 मार्च को उसमें जो अगला बज़ेट हमारे आने वाला था उस अगले बज़ेट में अपरेल के बज़ेट में हम लोग उस अप वन्होंता एक बहुन का अपर कर्पन क्या और दस लाक रुपे देने की ब्र out ऑर मांग की है क्या जिया है कि हमारे और हमारे साथ्वन की यही कोशिश यह परियास है कि कसव इधान समाज बध कर दॉट ताकि समाजिक जो गतिविदिया होती है जो वार थे वार होते हैं उनको दुर्वकी रूप से वो संपन्ध हो सके ऐसी कोशिश हमारे और हमारे तमाम साथ्यू की हैं हमने विगत वर्षों में कसावत के यादो मौने में यादो समाज के लिए 10 लाग की राशी से एक सामुदाय भावन के नर्मान करने की बात हमने करी थी जो पूर्न होगी जिसका आज लोकारपण कारेकर तुन ने रखा था समाज की और भी मांग थी कि यह उसके उपर जो है और भी यह नर्मान हो उसके लिए हमने आने वाले जो हमारा अपरेल में हमारे बजट आएगा उसमें हम 10 लाग रुपे या तो समाज की धरमशाला के इसकी एक्सेंशन के लिए हम लोग देने जा रहे हैं और साथ ही साथ आज मद्वदेश कॉंगरेस कमिटी के द्वारा जो घर चलो अभ्यान जो चल रहा है जो आकिल भारते कॉंगरेस कमिटी की तरफ से जो दस्तता अभ्यान की शुरुआद हुई है उसको लेकर के भी आज हमने घरगर हम लोग गये थे कमाम साथ ने लोग गये और भारतेंता पाटी की जो नीतियां थी उन नीतियों के का विरोध हम सब सात्यों ने किया जो उन नीतियों के कारण आज आम जनता जो परिशान हो रही है जो आम जनता का जीवन यापन करना जो दुश्वार हो गया है मुश्किल हो गया है महंगाई एक जो है बहुत बड़ी समस्या आज पूरे मदब देश और भारत देश में है और महंगाई को कम करने के लिए किसी प्रकार का कोई भी ठोस कदम ना तो प्रदेश सरकार उठारी है और ना ही केंद सरकार उठारी है तो कुल मिल आकर के आज जो सामान्य व्यक्ति है जो आम व्यक्ति है उस आम व्यक्ति के लिए बड़ी कठिन और चुनोती पूर्ण वातावरन है और ये सरकार जो है जो वर्दमान सरकारे हैं ये सिर्फ बड़े-बड़े पूजिपति और उद्योपतियों के लिए काम कर है और हम सब साथी वरोधी लिख योग विरोधी नीटिया हैं मैला विरोधी नीटिया है इन प्रकार से महेंगाई आज इनके शाशन काल में चरम पर पुचए हैं इन सबका विरोध कर लेया हैं और जन्ता की बीच में इस अविहां के बाड़ा सबस zitten प्रकाश कर्मा की रिपोवड